नमस्कार दोस्तों, सुप्रीम कोर्ट में आज जो हुआ उसको सुनकर शायद योगी आदित्यनाथ अपनी बुलडोजर वाली राजनीति भूल जाएंगे। सुप्रीम कोर्ट ने जो सुप्रीम फैसला सुनाया है उसको लेकर आज देश की जनता कह रही है कि सुप्रीम कोर्ट चाहे तो अच्छे अच्छों को बता सकती है कि कोर्ट के खिलाफ जाने पर क्या हो सकता है। सुप्रीम कोर्ट में आज ऐसी बातें कही गई दोस्तों, इस तरीके के बयान दिए गए जिससे योगी आदित्यनाथ bjp की बुलडोजर राजनीति ध्वस्त हो गई। आज सुप्रीम कोर्ट के उन तमाम जजों को सलाम करना चाहूंगी, सैल्यूट करना चाहूंगी कि उन्होंने ऐसा फैसला दिया, अपने फैसले पर वो बरकरार रखे, क्योंकि सुप्रीम कोर्ट की आदेशों का धज्जियां लगातार उड़ते हुए देखा जा रहा है। दोस्तों, सुप्रीम कोर्ट ने बुलडोजर राजनीति को लेकर कई दफा रोक लगाया था, बीते दिनों भी रोक लगाया था, लेकिन भाजपा शासित राज्यों में बुलडोजर की कार्रवाई हुई, जिसके बाद सुप्रीम कोर्ट ने फटकार लगाते हुए कहा कि अगर सुप्रीम कोर्ट की बातों का उल्लंघन किया जाएगा तो वो उन अधिकारियों पर भी केस करेंगे और उनकी जेबों से वो तमाम खर्चा निकलवाएंगे जिसको लेकर वो बुलडोज़र की राजनीति करते हुए नजर आते, बुलडोज़र चलाते हुए नजर आते हैं। उन तमाम अधिकारियों पर नकेल कसा जाएगा और अवमानना का भी केस किया जाएगा, सुप्रीम कोर्ट की बातों को ना मानने का केस। लेकिन अब आप सभी को पता है, बहराइच हिंसा के बाद मुसलमानों के घरों पर नोटिस चस्पा कर दिया गया और ये नोटिस चस्पा करके कहा गया कि इन इन घरों पर बुलडोज़र चलाया जाएगा। अब हर कोई ये जानने की कोशिश में लगा रहा कि बुलडोज़र चलाने के बाद जो है क्या होगा, क्या सुप्रीम कोर्ट के आदेशों का उल्लंघन किया जाएगा, क्योंकि अगर एक लिस्ट देखा जाए बहराइच दंगे में तो अमूमन ज़्यादातर मुसलमानों का ही वहाँ उस लिस्ट में जो है नाम दिखाई दे रहा है कि कैसे मुसलमानों के नाम जो है दिखाई दे रहा है और कहा जा रहा है कि इस इन इन घरों पर नोटिस चस्पा कर दी गई है और उनके घरों को तोड़ गिराया जाएगा। और जब ये मामला सुप्रीम कोर्ट पहुंचा तो सुप्रीम कोर्ट ने क्या फैसला दिया दोस्तों, उसे सुनकर आप खुद कहेंगे कि सुप्रीम कोर्ट का बेहद शानदार फैसला है और योगी आदित्यनाथ को करारा झटका जो है वो सुप्रीम कोर्ट की तरफ से लगा है। दोस्तों, आपको बता दूं कि सुप्रीम कोर्ट ने योगी आदित्यनाथ के बुलडोजर एक्शन पर साफ तौर पर रोक लगा दी है और रोक लगाते हुए क्या कहा है वो मैं आपको हिंदुस्तान लाइव के हवाले से आई खबर पर पहले गौर करवाना चाहूंगी कि हिंदुस्तान लाइव की तरफ से क्या खबर आया और किस तरीके की बातें सुप्रीम कोर्ट के अंदर कही गई। हिंदुस्तान लाइव लिखता है, सुप्रीम कोर्ट ने फिर एक बार योगी सरकार के बुलडोजर एक्शन पर रोक लगा दी है। मंगलवार को बहराइच हिंसा में शामिल तीन आरोपियों की संपत्तियों को ध्वस्त करने के लिए उत्तर प्रदेश सरकार की कार्रवाई पर कल तक के लिए रोक लगा दी है। मामले की सुनवाई अब बुधवार को होगी, यानी कि कल। न्यायमूर्ति बी आर गवई ने कहा कि आप इस अदालत द्वारा पारित आदेश से अवगत हैं। इस अदालत ने क्या आदेश पारित किया था इसके बारे में आप अच्छी तरीके से जानते हैं, भली भांति कि हमने साफ तौर पर कहा है कि देश में किसी भी घर पर बुलडोजर एक्शन नहीं होगा। बी आर गवई ने कहा कि आप इस अदालत में जो मामला लेकर आए हैं आपने, आपको क्या नहीं पता है कि क्या मामला है और क्या नहीं है, हमने क्या फैसला दिया और क्या नहीं फैसला सुनाया है। यदि उत्तर प्रदेश सरकार इन आदेशों का उल्लंघन करने का जोखिम उठाना चाहती है तो ये उनकी मर्जी है, वो जोखिम उठा सकती है, सुप्रीम कोर्ट का अवमानना कर सकती है। सुप्रीम कोर्ट ने सार्वजनिक सड़कों, फुटपाथ, रेलवे लाइन या जल निकायों पर अतिक्रमण से जुड़े मामले को छोड़कर देश भर में बिना अनुमति के बुलडोजर एक्शन पर साफ तौर पर दोस्तों रोक लगा दिया था। बीते 1 अक्टूबर को सुप्रीम कोर्ट ने सरकारी अधिकारियों द्वारा गैर कानूनी बुलडोजर विध्वंस को चुनौती देने वाली याचिकाओं के एक बेंच ने अपना फैसला जो है वो सुरक्षित रख रखा था। पिछले हफ्ते लोक निर्माण विभाग यानी कि पीडब्ल्यूडी ने धार्मिक जुलूस के दौरान संगीत बजाने को लेकर बहराइच जिले के एक गांव में सांप्रदायिक हिंसा में शामिल 3 लोगों को ध्वस्तीकरण नोटिस जारी किया। आपको बता दें कि इस हिंसा में रामगोपाल मिश्रा की गोली लगने से मौत हुई थी, जिसके बाद योगी आदित्यनाथ ने की पुलिस ने वहां पर उन तमाम लोगों के घर को पॉइंट आउट किया जिसे मुख्य आरोपी बताया, उनके घरों पर और कुछ लोगों के घरों पर नोटिस चस्पा कर दिया। याचिकाकर्ता ने दावा किया कि संपत्ति 10 से 70 साल पुरानी है और आरोप लगाया कि प्रस्तावित विध्वंस कार्रवाई दंडात्मक है। उन्होंने कहा कि सरकार का अनधिकृत निर्माण का दावा केवल सुप्रीम कोर्ट के आदेश को नहीं मानने का एक बहाना है। मंगलवार को याचिकाकर्ता की ओर से पेश वरिष्ठ अधिवक्ता सी यू सिंह ने कहा कि आवेदक के पिता और भाई में से एक ने आत्मसमर्पण कर दिया है। कथित तौर पर 17 अक्टूबर को नोटिस जारी किया गया था और 18 अक्टूबर को शाम जो है नोटिस चस्पा किया गया। वकील सी यू सिंह ने कहा कि आपके आदेश का स्पष्ट उल्लंघन है। अगर उत्तर प्रदेश प्रशासन इस तरीके से कार्रवाई करती है तो सुप्रीम कोर्ट के आदेशों का उल्लंघन माना जाएगा। पीडब्ल्यूडी ने 3 दिनों के भीतर विध्वंस के लिए नोटिस जारी किया था। इस, इससे पहले कि इलाहाबाद कोर्ट में भी ये मामले की सुनवाई हुई और इलाहाबाद हाईकोर्ट ने ध्वस्तीकरण पर किसी भी तरह तरीके से तो रोक नहीं लगाई, लेकिन ध्वस्तीकरण नोटिस से प्रभावित लोगों को जवाब देने के लिए 15 दिन का समय जरूर दे दिया था। लखनऊ हाई कोर्ट के अधिवक्ता सैयद अकरम आज़ाद ने बताया कि याचिकाकर्ता दाखिल करने वाले अब्दुल हामिद की बेटी दिल्ली की संस्था S O R C S for protection of civil rights है, जो राष्ट्रीय स्तर पर काम भी करती है, जिसको लेकर कहा गया कि उन्होंने इस पूरे मामले पर सुप्रीम कोर्ट को ये तमाम मामले से अवगत कराया और सुप्रीम कोर्ट ने इस पूरे मामले को भली भांति जानते हुए, समझते हुए, देखते हुए ये फैसला लिया कि योगी आदित्यनाथ की जो पुलिस है वो इस बुलडोज़र एक्शन को फ़िलहाल तो रोक दे और कल जो सुनवाई होगी, सुनवाई में क्या फैसला होगा ये देखने वाली बात होगी। दोस्तों दोस्तों इस पूरे रिपोर्ट को लेकर आप क्या सोचते हैं, आपकी क्या प्रतिक्रिया हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। साथ ही साथ चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। धन्यवाद दोस्तों।